गुट इबनिंग कैसे हो आप सब उमीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे आपकी पढ़ाई लिखाई अच्छी चल रही होगी और सब कुसल मंगल होगा गुट इबनिंग सभी को राम राम रादे रादे तो सब कुछ अच्छा है तो आप कमेंट करिए कि यहां भाई सब मस्त चल रहा है एकदम चल रहा है बस पढ़ना है चल यह ठीक है बहुत अच्छा सथियों डियलेट का जो अभी समय स्रीज चल रही चार पांच ना यह इंपॉर्टेंट चैप्टर और कुश्चर वाली है यह रेगुलर कलाफ नहीं है तो इसमें आप देखोगे कि आपको कुछ अलग तरह की कलासे मिल रही होंगी तो आज हम जो टोपिक लिये हैं वो है दो चर रासी वाले रैखिक समीकरण यानि यूगुपत समीकरण जिसने हम इलिमिनेशन मेठेड और क्रास मल्टीपल मेठेड सब्स्ट्यूशन मेठेड होगरा से करेंगे तो क्रास को इस सेशन को पूरा इंड तक आपको देखना है और बीच में छोड़के नहीं जाना है ठीक है यह बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो फोर समेश्टर के च कुश्चन पहला है 2x-3y इक्वल 1 और इसमें एक एक्वेशन है भाई साहब 5x अपलफ का 4y इक्वल का क्या है 1414 इनको क्या करना है आपको जरा ध्यान देना इन्हें आमें काम करना है इन्हें लिखो आप लोग परतियस्थापन विधी से हल करना है क्या करना है वो परतियस्थापन विधी से हल करिए कितने लोग कर लेंगे जो नहीं कर पाएंगे वो बिल्कुल परिसान नहीं होंगे मैं बताऊंगा आप सभी कर ले जाएंगे और सुधान सुझी का अरुमान और राचेंद्र दास का कमिनटार वह से चातर जूड़े हैं लेकिन सब्सापन विधी तो खात्रों यह समिकरण एक और दो आपको दिया है ना भाई साहब हम यहां से हल करेंगे यहां से हल लिखेंगे और हमें यह समिकरण जो दिये थे हम यहीं पर इनको मान लेंगे वन और इनको टू दो बार काये लिखें बार-बार यहां लिखेंगे समिकरण एक से स rightspoint ंपिड साज एक में हम ऐसा काम कर सकता हूं क्या पता है इसमें मैं ऐसा लिख सकता हूं कि दो एक्स भराबर one plus three y. होँ यह लिख सकता hoch कि नहीं वहिया हो ये थ्रिवाइ उधर जाएगा बावू तो पलस में हो जाए यऐकस का बहलू निकालेंगे तो 1 plus 3y upon 2 ये आपका हो जाएगा equation number क्या तीन मान लो इसे ये समिकरण number 3 हो गया अब क्या करोगे अब क्या करोगे तरह सोचो और मुझे बताओ ये जो यक्स का मान आया ना भईया इसको किसी एक समिकरण में रख दोगे बाबू ठीक है फिर वाई का मान मिल जाएगा आप लिखो इस मान को समिकरण एक में तो नहीं रखेंगे क्योंकि एक से ही निकला दो में रखेंगे लिखिए इस मान को इस मान को मतलब जो दिया है समी करण दो में रखने पर ठीक है clear दुनीता जी आपका कमेंट आ रहा ठीक है ओके गरिमा जी विल्कुल गुड इबनिंग नरेस जी गुड इबनिंग समी करण दो दिया है भाई यहां दिया है इनको हम इधर साइड में कर लेंगे क्योंकि इधर जगा कम है पहले हम यहां तक हल करेंगे फिर उधर साइड में चलेंगे यह दिया है 5X प्लस 4Y इक्वल 1,414 X का जो बैलू दिया है 1 प्लस 3Y इसे रख लेंगे यह 5 इंटू 1 प्लस 3Y अपान 2 ऐसे हो जाएगा यह प्लस 4Y इक्वल 1,414 इसमें किसी को कोई परिसानी नहीं हो रही सब कुछ मस्त है चलो अब इनका हम हल करके Y का यहां से मान निकालेंगे कैसे हल करेंगे जरा ध्यान देना उपर का उपर मल्टिपल कर लो नीचे का नीचे कर लो तो भाई दिक चलना ना सब चलो इसमें अंदर में गुडा करोगे हल करना थोड़ा मुश्किल होगा मेनत करनी पड़ेगी तो 5 एक कम 5 और 5 का 3 में करोगे 5 यह पंदरा वाई कितना हो जाएगा यह पंदरा वाई अब इसमें हम का करेंगे इनको इनके नीचे वन लिखो इनको आपस में करो तिर्चा मल्टीपल करो इसको तो पांच पलस यह पंदरा वाई प्लस यह दो चुव का आठ वाई इनका क्रास मल्टीपल करो आपस में इसका इसमें किया इसका इसमें किया यह दो और यह 1414 इसमें कोई दिक्कत नहीं है इसको अब मैं मिटा सकता हूँ ठीक है इधर मिटा दूँगा ध्यान देना उधर साइड से इधर आजाओ साथियों अब इसको हल करना आसान है यहां से Y का मान निकल जाएगा और Y का मान जो निकल जाएगा न उसे समीकरण एक में रख देना यक्स का मान निकल जाएगा समीकरण में सिर्फ यक्स वाई का ही मान निकालना इसमें और कुछ करना भी नहीं ठीक है भाईया सही ना चलो इसके नीचे बन लिख लेते हैं क्रास मल्टीपल कर देंगे तो यह आपका फाइनल में यहां पर मैं एरो लगाऊंगा क्योंकि बीच में बराबर लगा है तो बराबर एके जगा लगता है बार बार नहीं लगता है जली यहां पर मान रख देते हैं ख्यान देना थोड़ा सा डिश्ट्रब हो रहा है मुझे लग रहा है यानि हमने क्या किया वन का मल्टीपल इस पूरे में किया और टू का किया 14 में तो यह 28 इस तरह से साथियों यह आपका थोड़ा ध्यान देने लाइक है कि दोनों जूड़ेगा तो 23 हो जाएगा और यह पांच इधर जाएगा इधर प्लस में है इसमें से माइनस में हो जाएगा ऐसा इसलिए होगा क्योंकि यह गटेगा तो 23 आएगा और यह 23 इधर वाला इधर जाएगा तो नीचे हो जाएगा by कमान अब समीकर एक में रखतेंगे अरंे याज देना इसी सी में रखेंगी इधर यहां पर लिखो ऑगन समीकरं एक में रखने पर लो और जैसे आप रख दो कि वर नहीं हो जाएगी खत्म आप देखना मैं लिखने के बाद संब्सक्रार्ठ वजयाओंगा तो 2x माइनस का 3y है ना बराबर का 1 माइनस है याद रहे उपर हेडिंग लिख दे ना य कमान समिकरण 1 में रखने पर यह समिकरण 1 है तो यह कमान रखेंगे 1 आया है यह 1 है थोड़ा सा दिश्टरब चल रहा है यह 2x यह 1 है माइनस का 3 उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा यह 4 हो जाएगा क्योंकि यह 3-1 फोर जाएगा यह इक्स इक्वल 4 अपान 2 आइनल में यह कमान क्या आएगा 2 आएगा हमें यह और यह कमान निकालना था तुमिकरण करके दिखेंगे यह यह बराबर दो और वाई बराबर एक तो इस तरह से चात्रों आपका यह कम्पलीट हो गया आप इसे नोट कर लीजिए स्क्रीन पर आपको पूरा क्लियर दिख रहा है अगर कोई भी डाउट है कुछ भी आप कहना चाहते हैं तो कमेंट करिए बीटी स चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें और देखते रहें हमारे साथ बहुत-बहुत सुक्ति आप सभी को दिल से धन्यवाद कुछ भी कहना है तो बताइए नहीं कहना ना चलो कि बंद करते है